Hello everyone, welcome back to Hindi class. Students, Hindi में हम समास प्रकरण को पढ़ रहे थे। समास में हमने समास की परिभाषा, समस्त पद, समास विग्रह और समास के भेदों को पढ़ा था। समास के भेद में हमने समास के दो भेद, अव्ययीभाव समास और तत्पुरुष समास का डिटेल में अध्ययन किया था। बाकी बचे हुए समास का को आज हम विस्तार से समझते हैं। समास के छह भेद मैंने आपको मुख्यतः बताए थे। समास के छह भेद में आपने दोनों भेदों को अच्छे से पढ़ा होगा और उनका दोहरान किया होगा। फिर भी मैं आपको एक बार दोबारा से शॉर्ट में समझा देती हूँ कि हमने क्या क्या पढ़ा था, वो आप एक बार फिर से दोहरान में देख लीजिए कि समास में हमने सबसे पहले पढ़ा था समास की परिभाषा, ना। इसको शॉर्ट रूम पे मैं बता देती हूँ। समास का शाब्दिक अर्थ होता है समेटना, संक्षिप्त करना, निकट लाना, पास बैठाना। तो शब्दों को संक्षिप्त रूप प्रदान करने की क्रिया ही समास कहलाती है, ठीक है। तो जब भी हम कोई नया शब्द बना रहे हैं, मैंने संधि में भी ये परिभाषा बताई थी कि नवीन शब्द निर्माण की प्रक्रिया में जब दो शब्दों को, संधि में वर्णों को, नवीन शब्द निर्माण की प्रक्रिया में जब दो शब्दों को परस्पर निकट लाया जाता है तो उनके बीच की विभक्तियों का लोप हो जाता है। विभक्तियां समझाई थी अभी, कारक की विभक्तियां, तो उनकी बीच की विभक्तियों का लोप हो जाता है। शब्दों का यह विभक्ति रहित मेल, समझ आ रहा है विभक्ति, इसीलिए मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको एक बार बता दिया था, तत्पुरुष समास की सभी विभक्तियों के बारे में डिटेल में बताया था। तो शब्दों का यह विभक्ति रहित मेल समास कहलाता है। तो अब मैं समझ सकती हूँ कि आप संधि और समास के अंतर को समझ गए होंगे, ठीक है। तो परिभाषा हमने समझी, समास, समास का शाब्दिक अर्थ समझा, समेटना, निकट लाना, पास बैठाना, शब्दों को संक्षिप्त रूप प्रदान करने की क्रिया समास कहलाती है। कि नवीन शब्द निर्माण की प्रक्रिया में जब दो शब्दों को परस्पर पास लाया जाता है तो उनके बीच विभक्तियों का लोप हो जाता है और शब्दों का यह विभक्ति रहित मेल ही क्या कहलाता है, समास कहलाता है। पद, समास में पद मैंने आपको बताए थे, पद क्या होते हैं, शब्द ही कहलाते हैं, है ना। उदाहरण हम कोई से भी ले सकते हैं, आत्म पर निर्भर या रण में वीर, तो पर, में और से आदि विभक्तियों का क्या होगा, लोप होगा, यही समास कहलाएगा। तो प्रत्येक सामासिक पद में प्रत्येक सामासिक पद में दो पद होते हैं, प्रथम पद और द्वितीय पद। इन्हें पूर्व पद और उत्तर पद भी कहा जाता है। ये समझाया। प्रत्येक सामासिक पद में दो पद होते हैं, जिन्हें पूर्व पद और उत्तर पद भी कहा जा सकता है। और समासीकरण से बना नया शब्द सामासिक पद कहलाएगा, ऊपर दे रखा है। समासीकरण से बना नया शब्द क्या कहलाएगा? सामासिक पद कहलाएगा। तथा उसे विस्तार देने की क्रिया, जैसे शब्द हमारा है माता और पिता, माता पिता। अब माता पिता हमारा सामासिक पद कहलाएगा, लेकिन हम उस शब्द को विस्तार देने की क्रिया जो होती है वो समास विग्रह कहलाती है। शब्द को हम तोड़ देंगे, उसका विस्तार कर देंगे, तो माता और पिता, जैसे आत्मनिर्भर, आत्म पर निर्भर, ठीक है, तो आत्मनिर्भर क्या हो गया? सामासिक पद, और उसको वह कहलाएगा हमारा समस्त पद, और उसको विस्तार देने की क्रिया समास विग्रह कहलाएगी, आत्म पर निर्भर। तो इस तरह आपने पूर्व पद और उत्तर पद के बारे में भी समझ लिया था। फिर हमने पद की प्रधानता के आधार पर समास के चार भेद किए थे। पूर्व पद प्रधान मतलब पूर्व पद प्रधान समास अव्ययी भाव, द्वितीय या उत्तर पद प्रधान समास तत्पुरुष कर्मधारय और द्विगु, दोनों पद प्रधान समास द्वंद्व समास, और अन्य पद प्रधान समास बहुव्रीहि समास। ठीक है, दोनों पदों की प्रधानता भी होती है या अन्य पद प्रधान भी होता है, तो ये क्या होता है? बहुव्रीहि समास। तो समास के मुख्यतः पदों की प्रधानता के आधार पर भेद हमने समझ ही लिए थे। ये अगर आपको समझ में नहीं आता है तो आपको नॉर्मल से डेफिनेशन याद रखनी है, नॉर्मल से भेद याद रखने हैं कि समास के प्रमुखतः छह भेद होते हैं। ठीक है, तो हमने सबसे पहले पढ़ा था समास के मुख्यतः विभक्तियां पढ़ ली थी हमने, कर्म कारक द्वितीय विभक्ति, करण कारक तृतीय विभक्ति, संप्रदान चतुर्थी, अपादान पंचमी, संबंध षष्ठी, अधिकरण सप्तमी। तो इस तरह विभक्तियों को पढ़ने के बाद आपको ध्यान रखना है समास की परिभाषा, सामासिक पद और समास विग्रह के बाद आपको सिर्फ ध्यान रखना है समास के भेद। अगर आप पूर्व पद और उत्तर पद में कंफ्यूज हो रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, वह तो आपकी परिभाषा बनाने के लिए है, वो इजी हो जाता है। पर वह आपको समझ नहीं आ रहा है तो आप सिर्फ समझ सकते हैं समास के छह भेद होते हैं। अव्ययी भाव समास, वह हमने पढ़ा था कि अव्ययी भाव समास में क्या होता है, वह समास जिसका प्रथम पद अव्यय हो। अव्यय क्या कहलाता है? अव्यय वे शब्द जिनके रूप में लिंग, वचन आदि के प्रभाव से परिवर्तन नहीं आता है।
ठीक है, अव्यय कहे जाते हैं। अव्यय को हमने विकारी, अविकारी शब्द भी कहा था। विकारी शब्द के टाइप्स हमने सभी पढ़े थे। अब अविकारी शब्द भी हम पढ़ेंगे, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक। तो अव्यय क्या कहलाते हैं? अविकारी शब्द ही अव्यय होते हैं। तो वह समास जिसका पहला पद अव्ययी भाव समास अव्यय होता है, ठीक है, पहला पद क्या होता है? अव्यय होता है और समस्त पद अव्यय का भाव प्रकट करे, पूरा पद क्या बदला नहीं जा सके, उसकी जगह किसी और शब्दों का हम प्रयोग नहीं कर सकते, तो अव्ययी भाव समास कहा जाता है। अव्ययी भाव समास में क्या होता है? समस्त उपसर्ग अव्यय होते हैं, ठीक है, अतः उपसर्ग युक्त शब्दों में अव्ययी भाव समास होता है। ध्यान रखना, उपसर्ग और प्रत्यय हम पढ़ेंगे, आपको आते भी हैं। तो समस्त उपसर्ग अव्यय होते हैं, अतः उपसर्ग युक्त शब्दों में अव्ययी भाव समास होता है। तो अव्ययी भाव समास हमने पढ़ लिया था, उसके उदाहरण भी हमने समझ लिए थे। इसके बाद हमने तत्पुरुष समास समझा था। तत्पुरुष समास की सभी विभक्तियों के साथ हमने क्या किया था, इसका अध्ययन किया था कि तत्पुरुष समास में सबसे पहले कर्म तत्पुरुष, ठीक है, कर्म तत्पुरुष में हमने पढ़ा था, जिसमें इसे द्वितीय तत्पुरुष भी कहा जाता है, ठीक है। तो तत्पुरुष समास के पहले मैं वापस से इसको समझा देती हूँ कि वह समास जिसमें द्वितीय पद प्रधान हो तथा कर्ता और संबोधन के अतिरिक्त अन्य सभी कारकों के कारक चिन्हों का लोप हो जाता है, ठीक है, अन्य सभी कारक चिन्हों के कारकों का लोप हो जाता है, तत्पुरुष कहला, समास कहलाता है। तो समासीकरण में जिस कारक की विभक्ति का लोप होता है उसका नाम तत्पुरुष के पूर्व लिख दिया जाता है, ठीक है। जैसे कर्म तत्पुरुष, अगर कर्म विभक्ति का लोप हुआ तो वह कर्म तत्पुरुष कहलाएगा, ठीक है। को विभक्ति का लोप होता है तो वह कर्म तत्पुरुष कहलाएगा। करण तत्पुरुष, कर्ता का लोप नहीं होता है, ठीक है, इसलिए कर्ता तत्पुरुष नहीं होगा। अभी मैंने बताया आपको कि हिंदी में कारकों की संख्या आठ मानी गई है। कारक कितने होते हैं? आठ होते हैं। लेकिन कर्ता, कारक होते हैं ना, कर्ता ने कर्म को करण से, यह भी समझाया आपको, ये रहा, ठीक है, कारक की विभक्तियां। हम्म तो कर्ता और संबोधन को हमें काट देना है। कर्ता ने, अभी बताया मैंने आपको कि कर्ता के और संबोधन के अतिरिक्त अन्य सभी कारकों के कारक चिन्हों का लोप हो जाता है, कर्ता का और संबोधन का नहीं होता है। तो कर्म, अगर समासीकरण से जिस कारक की विभक्ति का लोप होगा वह उसका नाम तत्पुरुष के पूर्व में लिख दिया जाएगा। जैसे अगर से अलग होना लिखा तो अपादान तत्पुरुष, है ना। अगर के लिए का लोप होता है तो संप्रदान तत्पुरुष, से के द्वारा का लोप होता है तो करण तत्पुरुष, कर्म को का लोप होता है तो कर्म तत्पुरुष। तो करण, कर्म, संप्रदान, अपादान, संबंध का के की का लोप होता है तो संबंध तत्पुरुष। तो इस तरह तत्पुरुष समास में समासीकरण में जिस कारक की विभक्ति का लोप होता है उसका नाम तत्पुरुष के पूर्व लिख दिया जाता है। तो द्वितीय तत्पुरुष पढ़ लिया था हमने, करण तत्पुरुष में से के द्वारा विभक्ति का लोप होता है, इसके इसको भी हमने उदाहरण के साथ समझ लिया था। इसके बाद हमने संप्रदान तत्पुरुष को भी उदाहरण के साथ समझ लिया था, अपादान तत्पुरुष भी हमने समझ लिया था, संबंध तत्पुरुष भी हमने समझ लिया था, अधिकरण तत्पुरुष भी हमने समझ लिया था। अब हम नया भेद पढ़ने जा रहे हैं, कर्मधारय समास। तो कर्मधारय समास में क्या होता है, आप अच्छे से देखिए कि वह समास, पहले मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में समझा रही हूँ, फिर इसकी परिभाषा पढ़ूँगी कि वह समास जिसके दोनों पदों के मध्य, दो पद आपने पढ़े ही हैं, पूर्व पद और उत्तर पद, तो वह समास जिसके दोनों पदों के मध्य, ध्यान देना एक बात, उपमेय या उपमान, मैं इन शब्दों के अर्थ समझाऊँगी अभी आपको। उपमेय या उपमान अथवा विशेषण विशेष्य का संबंध पाया जाता है, कर्मधारय समास कहलाता है। यहाँ भी की डेफिनेशन रीड कर देती हूँ। कर्मधारय समास में भी उत्तर पद प्रधान होता है, इसमें प्रथम पद विशेषण, द्वितीय पद विशेष्य होता है। इस सब समास में उपमेय और उपमान का संबंध पाया जाता है। बस यही ध्यान रखना है। अब सबसे पहले आपको समझना है कि विशेषण और विशेष्य क्या होता है। तो विशेषण टॉपिक में आपने पढ़ा है अभी अभी प्रीवियस क्लासेस में मैंने आपको समझाया था कि विशेषण जो विशेषता प्रकट करे, है ना, जो क्या करे, विशेषता प्रकट करे। और विशेष्य कौन होता है, जिसकी विशेषता प्रकट हो, ठीक है। जो विशेषता प्रकट करे वह विशेषण होता है, और जिसकी विशेषता प्रकट हो वह क्या होता है, विशेष्य होता है। महान आत्मा, महात्मा, महान है जो आत्मा, क्या कहलाएगा, महात्मा। तो इसमें इसका समास विग्रह करने पे हमें पता चलेगा विशेषण और विशेष्य क्या है। महात्मा, महान है जो आत्मा, तो महान क्या हो गया, जो विशेषता प्रकट करे, महान उसकी विशेषता है, तो विशेषण क्या हो गया, महान। और विशेष्य क्या है, जिसकी विशेषता प्रकट की जाए, आत्मा की विशेषता प्रकट हो रही है, तो महान है जो आत्मा महात्मा, तो आत्मा विशेष्य हुई और महान विशेषण हुआ, ठीक है। महा, यहाँ पे और भी बहुत शब्द दिए गए हैं, उनके उदाहरण में आप विशेष्य और विशेषण अलग करेंगे, उपमान और उपमेय अलग करेंगे। पहले मैं आपको अर्थ बता रही हूँ, पहले आप चारों शब्द लिख लेना। उपमेय लिखना, उपमेय लिख के उसका हिंदी अर्थ लिखना। उपमेय जिसकी तुलना की जाए, जिस व्यक्ति या वस्तु की तुलना की जाए, जिस व्यक्ति या वस्तु की, ध्यान देना, जिस व्यक्ति या वस्तु की हम तुलना कर रहे हैं उसको हम उपमेय कहेंगे। और उपमान किसे कहेंगे? जिससे तुलना की जाए, जिससे हम उसकी तुलना कर रहे हैं। जैसे हमने एक उदाहरण लिया, चंद्रमुख, चंद्रमा के समान मुख, उसे चंद्रमुख कह, कहा हमने, जिसका मुख चंद्रमा के समान है, चंद्रमुख। तो यहाँ पर मुख को क्या की है? चंद्रमा की उपमा दी है। तो मुख क्या हो गया यहाँ पे? जिसकी तुलना की जाए, मुख की तुलना की जा रही जा रही है, तो मुख यहाँ पे क्या हो गया? उपमेय। और जिससे तुलना की जाए, किससे तुलना की जा रही है? चंद्रमा से, तो चंद्र यहाँ पे क्या हो गया? उपमान। तो अब आप समझ गए होंगे उपमेय, उपमान और विशेषण विशेष्य के अंतर को। तो सबसे पहले आप रफ कॉपी में नोट डाउन करेंगे। सबसे पहले आप नोट डाउन करेंगे इसी परिभाषा के नीचे, उप साफ साफ लिख लेंगे ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। उपमेय किसे कहा जाता है? उपमेय जिसकी तुलना की जाए, शॉर्ट में लिख लो, जिसकी तुलना की जाए उसे उपमेय कहते हैं। उपमान जिससे तुलना की जाए, ठीक है, जिससे हम तुलना कर रहे हैं उसको उपमान कहते हैं। विशेषण किसे कहेंगे? जो विशेषता प्रकट करे, ठीक है। और विशेष्य किसे कहेंगे? जिसकी विशेषता प्रकट हो, ठीक है। तो आपको ये चारों शब्द समझ में आ जाएँगे तो कर्मधारय समास समझ में आ जाएगा। जैसे यहाँ पे समस्त पद दिया है और उसका समास विग्रह किया है। अब आपको इसमें उपमेय, उपमान और विशेषण विशेष्य के संबंध को निकालना है। नील कमल, नीला है जो कमल, ठीक है, नील कमल महान है जो काव्य। तो आपका होमवर्क है ये पाँच, ये जो आपको उदाहरण दिए हैं इनमें आप स्वयं निकालेंगे। मैंने आपको उपमेय, उपमान और विशेषण विशेष्य बताया है, तो आप इसमें बता निकालेंगे। जैसे मैंने आपको एक उदाहरण बताया, महाकाव्य की तरह है महात्मा, महान है जो आत्मा, तो महान विशेषण और आत्मा विशेष्य है। इसी तरह आप महाकाव्य में भी निकालिए स्वयं, ठीक है। तो कर्मधारी समास के और उदाहरण हम देख लेते हैं। कर्मधारी समास के और उदाहरण मैं आपको बता देती हूँ कि जैसे व्रज हृदय, पाषाण हृदय, आपको अन्य कोई ग्रामर बुक में भी मिल जाएँगे, पर अभी आप इन पाँच उदाहरणों को ही क्या करेंगे, अच्छे से समझेंगे। तो आपको समझ में आ गया कि कर्मधारय समास में दूसरा पद प्रधान होता है, पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष्य, या पहला पद उपमेय और दूसरा पद उपमान होता है, ठीक है। पहला पद विशेषण पहला पद क्या होगा? विशेषण और दूसरा पद विशेष्य। ठीक है? पहला पद क्या होगा? विशेषण। महान है जो काव्य, इसी में पता चल रहा है ना, पहला पद विशेषण और दूसरा पद क्या होगा? विशेष्य। तो काव्य क्या है यहाँ पे? विशेष्य। मैंने ही बता दिया, बाकी और मैं आप खुद कीजिए। तो परिभाषा है कर्मधारय समास में दूसरा पद प्रधान होता है, पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष्य या पहला उपमेय और दूसरा उपमान होता है। ठीक है? नील कमल, हरी मिर्च, शुभागमन, श्वेतांबर, नील गगन, ऐसे बहुत अन्य उदाहरण है, पर आप इन पाँचों उदाहरण में अंतर समझ लेना। इसके बाद द्विगु समास। द्विगु समास किसे कहते हैं? द्विगु समास में पहला पद संख्यावाची विशेषण और दूसरा पद प्रधान होता है। द्विगु समास कौन सा है? दूसरा पद प्रधान समास है और समस्त पद समूह बोधक होता है। समस्त पद में क्या है? समूह का बोधक होता है। जिस समास का पहला पद संख्यावाची हो, पढ़ने से ही पता हमें चल जाता है कि जिस समास का पहला पद संख्यावाची हो तथा पूरा पद, जो पूरा समूह है, पूरा शब्द है, पद क्या होता है? शब्द है, तो पूरा शब्द क्या कराए? समूह का बोध कराता है, उसे हम क्या कहते हैं? द्विगु समास कहते हैं। तो आप द्विगु समास की दो ही कंडीशन है, प्रथम पद संख्यावाची और दूसरा पद समस्त पद समूह बोधक। दो ही इसकी कंडीशन है, वह समास जिसका प्रथम पद संख्यावाची विशेषण हो और समस्त पद समूह बोधक हो, द्विगु समास कहलाता है। तो दो चीज याद रखनी है, पहला जो पद होगा वो संख्यावाची होगा और पूरा पद समूह का बोध कराएगा। बहुत सारे शब्द होते हैं, इसमें दे रखा है चौमासा, चार मासों का समाहार, ठीक है, जिसमें चार मास महीने, मास क्या होता है? महीना, तो चौमासा चार मासों का समाहार, मास यानी महीने, चार महीनों का समूह है, तो समूह का बोध हो रहा है चौमासा। नवरत्न, नौ रत्नों का समूह है, ठीक है। सतसई, सात सौ का समूह है, क्या कहलाता है? सतसई, बिहारी सतसई, बहुत सारी सतसईयां होती है, तो सात सौ का समूह है। त्रिभुवन, तीनों भुवनों का समूह है। पंच तत्व, अब आप पढ़ने से ही पता चल रहा है ना, पहला पद संख्यावाची हो रहा है। पंच तत्व, पाँच तत्वों का समूह है। चौराहा, चार राहों का समूह है। शताब्दी, सौ वर्षों का समूह है। इसी तरह बहुत सारे शब्द होते हैं, अठवारा, चतुर्वर्ण, चवन्नी, त्रिकाल, त्रिताप, ना, सप्तर्षि, सप्ताह, पंचवटी, पंचतत्व, नव तिरंगा, तीन रंगों का समूह है, ठीक है। तो आपको इन उदाहरणों से समझना है। द्विगु समास बहुत इजी है पहचानना, इसकी दो ही कंडीशन है, जिस समास का पहला पद संख्यावाची हो तथा पूरा पद समूह का बोध कराए वह द्विगु समास होता है।
तो चौमासा, नवरत्न, सतसई, त्रिभुवन, पंचतत्व, चौराहा और शताब्दी हमने इसके उदाहरण पढ़े हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा अब तक हमने कितने समास पढ़ लिए हैं। अब तक हमने सबसे पहले अव्ययी भाव, सेकंड पे तत्पुरुष, थर्ड पे कर्मधारय ना, फोर्थ पे द्विगु समास, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे द्वंद्व समास। द्वंद्व समास किसे कहते हैं, आप समझिए। द्वंद्व समास में दोनों पूर्व तथा उत्तर पद प्रधान होते हैं। एक समास बताया था जिसमें क्या होता है, दोनों पद प्रधान होते हैं। पदों की प्रधानता के आधार पर समास को हमने समझा था। तो वह समास जिसमें दोनों पद प्रधान हो तथा दोनों पदों के मध्य, पहले मेरी परिभाषा को समझिए फिर यहाँ से पढ़ेंगे। वह समास जिसमें दोनों पद प्रधान हो तथा दोनों पदों के मध्य और अथवा या का लोप हो, जो भी शब्द आए हों और अथवा या का लोप हो, वह क्या कहलाते हैं, द्वंद्व समास कहलाते हैं। तो द्वंद्व समास में दोनों पूर्व तथा उत्तर पद प्रधान होते हैं, कोई सा भी गौण नहीं होता है, दोनों मुख्य होते हैं, दोनों की प्रधानता होती है। एक को हटाने से शब्द क्या होगा, पूरा शब्द का जोड़ा नहीं बनेगा। दोनों पद इसमें के दोनों पदों की इंपॉर्टेंस है, एक को भी हम कम नहीं कर सकते और और तथा शब्दों का इसमें लोप हो जाता है। तो द्वंद्व समास में दोनों पूर्व पद तथा उत्तर पद प्रधान होते हैं, जोड़े के साथ होते हैं। इसमें इसकी कंडीशन क्या है, जोड़ा होता है, जोड़े के साथ ये शब्द होते हैं, ठीक है। तथा अर्थ की दृष्टि से दोनों पद स्वतंत्र होते हैं। अर्थ करोगे तो अर्थ करने पर दोनों पद क्या होंगे, स्वतंत्र होंगे ना, और उनके मध्य के संयोजक शब्दों का शब्द हो का लोप हो जाता है। जो भी मध्य के उनके बीच में जो भी शब्द हो उनका क्या हो जाएगा, लोप हो जाएगा। तो इस प्रकार दोनों पद प्रधान होते हैं। समस्त पद में प्राय योजक चिन्ह लगा होता है। योजक चिन्ह आप जानते हैं, तो इसको पढ़ने से ही हम पहचान लेते हैं, देखते ही हम पहचान लेते हैं कि यह कौन सा समास है, द्वंद्व समास है, क्योंकि इसकी कंडीशन है, इसमें योजक चिन्ह लगा रहता है और समास विग्रह करने पर तथा एवं आदि शब्द लगे होते हैं। समास जैसे इसका समास विग्रह करेंगे, समास विस्तार करेंगे तो तथा और इन शब्दों का लोप हो जाता है। तो देखिए द्वंद्व समास के उदाहरण, परिभाषा आपको समझ ही आ गई। सीधा सा ये याद रखना है कि द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान होते हैं ना, और समस्त पद में प्राय योजक चिन्ह लगे रहते हैं। सेकंड कंडीशन है, पहली कंडीशन है दोनों पद प्रधान रहते हैं, दूसरी कंडीशन है योजक चिन्ह लगा होता है, और तीसरी कंडीशन क्या है, समास विग्रह करने पर और तथा एवं शब्दों हट जाते हैं, ठीक है? समास विग्रह करने पर और तथा एवं आदि शब्द लगते हैं। विग्रह करेंगे तब तो लगेंगे, समस्त पद में शब्द हट जाएँगे, विग्रह करने पर शब्द लग जाएँगे, जैसे माता पिता और जोड़े में होते हैं ये शब्द, जोड़े के साथ होते हैं। चौथी कंडीशन जोड़े के साथ होते हैं। तो देखिए आप, माता पिता, फ़र्स्ट माता और पिता तो और आपका हट जाएगा समस्त पद बनाते टाइम। समास में योजक चिन्ह भी हटेगा और माता और पिता योजक चिन्ह समस्त पद में लगेगा और समास विग्रह करने पर योजक चिन्ह लगकर और शब्द लग जाएगा। माता पिता, पाप पुण्य, जोड़े के जो भी शब्द हैं, राजा रानी, भला बुरा, फल फूल, लाभ हानि, आगा पीछा, ठीक है, जन्म मरण, नदी तालाब, गुण अवगुण, पति पत्नी, ना, बाहर भीतर, लाभ हानि, अभी बताया। तो इस तरह द्वंद्व समास की कंडीशन याद रखनी है। दोनों पद प्रधान होते हैं, समस्त पद में प्राय योजक चिन्ह लगा होता है, समास विग्रह करने पर और तथा एवं आदि शब्द लगते हैं और यह शब्द जोड़े के साथ प्रयोग होते हैं, उत्तर पद होते हैं और दोनों जोड़े के सब शब्द होते हैं, दोनों की अपनी अपनी महत्वता होती है। तो इस तरह हमने द्वंद्व समास पढ़ा। नेक्स्ट समास है हमारा बहुव्रीहि समास, ठीक है। नेक्स्ट समास है हमारा बहुव्रीहि समास। तो बहुव्रीहि समास में क्या होता है कि जिस समास में, बहुत ध्यान से समझना है क्योंकि बहुव्रीहि समास क्या है, बहुव्रीहि समास में वह समास है जिसमें दोनों पद प्रधान न होकर कोई अन्य पद प्रधान होता है, ठीक है। तो बहुव्रीहि समास युक्त पद किसी व्यक्ति विशेष या देव विशेष के लिए ही रूढ़ हो जाते हैं। अधिकतर देखा है बहुव्रीहि समास में या तो व्यक्ति विशेष होगा के लिए रूढ़ होगा वो, या फिर वह देव विशेष के लिए रूढ़ होगा। तो समझ लेते हैं हम बहुव्रीहि समास में दोनों पदों के माध्यम से एक तीसरे अर्थ का बोध होता है, अर्थात इसमें दोनों पद अप्रधान होते हैं, दोनों पद प्रधान नहीं होते हैं, दोनों पद अप्रधान होते हैं तथा तीसरा अर्थ पद प्रधान होता है। जो तीसरा पद निकलता है वही प्रधान होता है या तीसरे पद की ओर संकेत करता है, उसे बहुव्रीहि समास कहते हैं। कहने का अर्थ है बहुव्रीहि समास में न तो पहला पद प्रधान होता है न ही दूसरा पद प्रधान होता है, बल्कि कोई तीसरा पद प्रधान होता है। जैसे उदाहरण यहाँ लिया है महादेव, महान है जो देव अर्थात शिव ना, लंबोदर लंबा है उधर जिसका अर्थात गणेश, चतुर्भुज ना, चार है जिसकी भुजाएँ अर्थात विष्णु ना, दशानन दश है मुख जिसके अर्थात रावण ना, सुनैना सुंदर है जिसके नयन अर्थात कोई विशेष व्यक्ति ना।
हंस वाहिनी, हंस वाहन है जिसका अर्थात सरस्वती, ठीक है। लंबोदर यहाँ घनश्याम, घन के समान श्याम है अर्थात कृष्ण। गिरिधर, गिरी को धारण करने वाले अर्थात कृष्ण। विषधर, विष को धारण करने वाला अर्थात सर्प ना। महावीर, महान है जो वीर अर्थात हनुमान। नीलकंठ, नीला है कंठ जिस, जिनका अर्थात शिवजी। विषधर, विष को धारण करने वाले अर्थात सर्प। मृत्युंजय, मृत्यु को जीतने वाले अर्थात शंकर। तो देखा आपने कि बहुव्रीहि समास युक्त पद किसी विशेष व्यक्ति या देव विशेष के लिए रूढ़ होता है। एक दंत, चतुर्भुज, चंद्रमुख या चतुर्मुख, पंचानंद, है ना, षडवदन, इस तरह बहुव्रीहि समास को में होता है। बहुव्रीहि समास की कंडीशन समझिए आप। बहुव्रीहि समास में ना तो पहला पद प्रधान होता है, ना दूसरा पद प्रधान होता है, बल्कि कोई तीसरा पद प्रधान होता है ना। किस तीसरे पद पद की ओर संकेत की, किया जाता है, वही बहुव्रीहि समास कहलाता है। तो बहुव्रीहि समास में मिलकर किसी तीसरे पद की विशेषता प्रकट की जाती है। तो समझ में आ गया आपको बहुव्रीहि समास। तो आज हम सिर्फ समास के भेद पढ़ेंगे। कल हम कर्मधारय और बहुव्रीहि समास के अंतर को, बहुव्रीहि और द्विगु समास के अंतर को समझते हुए, इनके अंतर को समझते हुए कल हम एक्सरसाइज जो भी अभ्यास कार्य और प्रश्नोत्तर मैं आपको दूँगी, वह आपको होमवर्क में कल करेंगे हम। कल हम तत्पुरुष, कल हम पूरा समास टॉपिक कंप्लीट कर लेंगे। अभ्यास कार्य तब तक आपको क्या-क्या पढ़ना है तब तक आपको दोबारा मैं बता देती हूँ। समास की परिभाषा, ठीक है, समास के छह भेद, पूर्व पद किसे कहते हैं, उत्तर पद किसे कहते हैं ना। समास दोबारा देख लो, समास की परिभाषा, अर्थ, समस्त पद, समास विग्रह, पूर्व पद, उत्तर पद, पदों की प्रधानता, इसके बाद पदों की प्रधानता के आधार पर समास के भेद, विभक्तियाँ, विभक्तियों को भी ध्यान रखना है ना, छह विभक्तियों को। समास के छह प्रकार हमने आज कंप्लीट किए, अव्ययीभाव, तत्पुरुष, कर्मधारय, द्विगु, द्वंद्व और बहुव्रीहि। तो इस तरह आपको रिवीजन करना है और समास के छह भेदों को पढ़ना है। नेक्स्ट क्लास में हम कर्मधारय और बहुव्रीहि समास के अंतर को समझते हुए, नेक्स्ट क्लास में हम इनके अंतर को समझते हुए बाकी अभ्यास कार्य और प्रश्नोत्तर करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो आपको समझ में आ गया होगा, आप दोहरान कीजिए। Bye students.